अस्सलाम hello everyone, welcome to my channel. आज की हमारी रेसिपी है चिकन russian cutlets. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैंने 400 ग्राम चिकन लिया है और उसमें आधा चम्मच काली मिरी का पाउडर डाला है, ब्लैक पेपर, और एक चम्मच नमक डाला है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और एक चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट डाला है और हरी मिर्च डाली एक चम्मच। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक और मिर्च डालिएगा। ये मैंने हरी मिर्च को पीस लिया था मिक्सी में और वही मिक्सी में जो पानी बचा था वो उसमें मैं डाल दूँगी। चिकन गलने के इतना ही पानी डालना है, हमको ज़्यादा पानी नहीं डालना है। आप चाहे तो बोनलेस चिकन भी ले सकते हो। और मिक्स करके इसको पकने के लिए रख देना है जब तक ये अच्छे से गल ना जाए। अच्छे से मिला के इसको रख लीजिए। ये देखिए, अच्छे से मिला लेना है और रखना है। फिर ये रेडी हो चुका था तो मैंने इसको ऐसे मैश कर लिया। और ये मैंने दो आलू लिए थे, इसको भी बॉईल करके मैंने मैश कर लिया है। और ये मैंने एक गाजर, एक शिमला मिर्च, पत्ता गोभी और हरा धनिया कट करके लिया। आप चाहे तो बीन्स भी ले सकते हो, मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला। ये सब इसमें डाल के हमको मिक्स करना है और आलू भी इसमें डालना है। और नमक आलू और सब्ज़ी के जितना ही डालना है, क्योंकि चिकन में हमने डाला था नमक, तो ज़्यादा नहीं डालना है। और ये कच्ची सब्ज़ी इसलिए ली है क्योंकि हम फ्राई करेंगे उसमें गल जाएगी और एकदम बारीक बारीक कट करना है सब्ज़ी को, ताकि फ्राई करने के टाइम गल जाए। ये देखिए मैंने आधा चम्मच, एक चम्मच नमक डाला है इसमें और अच्छे से मिला लेना है सबको। गाजर को मैंने हलवे के लिए जैसे क्रश करते हैं ना वैसे किया था और शिमला मिर्च को भी एकदम बारीक बारीक कट की थी ताकि वो फ्राई करने के टाइम गल जाए। तो आप भी वैसे ही कट कीजिएगा। ये देखिए मैंने सब मिक्स कर लिया है। और ये सेवई है, आती है ना जो कच्ची, वो सेवई लेनी है हमको। और दो अंडे मैंने फेंट के नमक डाल के ले लिए है। अभी इसके बॉल बना के हमको कटलेट का शेप देना है इसको। आप चाहे तो गोल शेप भी दे सकते हो, मैंने ऐसा शेप दिया था। और पहले अंडे में डिप करना है हमको। ये देखिए जैसे मैं बता रही हूँ आप वैसे ही कीजिएगा। उसके बाद जो सेव है उसमें हमको अच्छे से बाइंडिंग करनी है, अच्छे से लगाना है ताकि तेल में फ्राई करने के टाइम वो निकले ना। ये देखिए जैसे मैं आपको बता रही हूँ आप ऐसे ही कीजिएगा। अच्छे से हाथों से दबा के उसको बराबर से बनाना है।
ऐसे ही मैंने पूरे तैयार कर लिए थे। पहले पूरे बना बना लेना है, उसके बाद आपको सेवई लगा के पूरा तैयार कर लेना है। मैंने आपको बताने के लिए एक बनाया था, ये देखिए पूरे रेडी हो चुके हैं। अभी इसको हम फ्राई करेंगे। इसको डीप फ्राई करना है। ये मैंने ऑयल गरम करने के लिए रख लिया था। ऑयल चेक करके ही हमको आपको डालना है। पहले ऑयल चेक कर लेना, ये देखिए। और थोड़ा आराम से कीजिएगा क्योंकि ऑयल में डालते टाइम थोड़ा तेल उड़ेगा, इसके लिए आप थोड़ा केयर लीजिए। ये देखिए, और इसको फास्ट गैस पे ही हमको फ्राई करना है, अच्छी तरह से पक जाए, क्योंकि सेवई हमारी कच्ची थी और सब्ज़ी भी थोड़ी अंदर कच्ची थी, तो फ्राई थोड़ा रेड कलर आने तक के, ब्राउन कलर आने तक उसको भूनना, फ्राई करना है। ये देखिए, पलट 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 के, और उसके बाद रेडी हो जाएगी। बहुत Easy है और फटाफट से बन जाती है, कुछ टाइम नहीं जाता है। आप बनाइएगा ज़रूर। देखिए, और खाने में बहुत Tasty लगती है। आप बनाइए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसे बनी है। और recipe अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए, मैंने फ्राई करके निकाल ली है और थोड़ी बहुत उसमें सेवई निकल जाती है तो आप ऑयल को रीयूज़ कर सकते हो, छन्नी से छान के आप किसी और चीज़ में यूज़ कर सकते हो। देखिए, मैंने फ्राई करके निकाल ली है। ऐसे ही हमको सब फ्राई कर लेनी है। उतने दो आलू और जितना मैंने सब्ज़ी वो सब ली थी उसमें मेरे चौदह या पंद्रह कटलेट्स बन गए थे। वो आप अपने हिसाब से, आपको ज़्यादा या कम बनाने हो तो आप अपने हिसाब से बनाइएगा। ये देखिए, इसको फ्राई करने में भी ज़्यादा टाइम नहीं जाता है, फटाफट से बन जाती है। तो बनाइएगा ज़रूर। और recipe अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ न्यू recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।